Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज MCC के result आने की डेट थी, लेकिन ये result आज नहीं आएगा। अभी MCC के second round के लिए registration की डेट extend हो चुकी है और चॉइस फिलिंग की डेट भी extend हो चुकी है, यानी कि अब ये जो result आज आना था वो आज नए आकर के ये 14 नवंबर 22 को आएगा। एक बार पहले ये रिपोर्ट देख लेते हैं, पहले ये देख लेते हैं, इसका शेड्यूल देख लेते हैं कि किस कारण से ये लेट हो रहा है। तो शेड्यूल अगर इसका हम देखें तो इसमें जो फ्रेश registration फिर से हो रहे हैं ये 11 से लेके 13 नवंबर 22 तक हो रहे हैं second round के लिए। इसके बाद में रीसेट registration का जो ऑप्शन रहेगा वो 13 तक रहेगा और इसमें जो चॉइस फिलिंग के लिए लास्ट डेट रहेगी वो भी 13 को रहेगी और 13 को 3 बजे लॉक कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो result पब्लिश होगा वो 14 नवंबर 22 को होगा और रिपोर्टिंग 15 नवंबर 22 से हो जाएगी इसमें। तो इसमें ये एक्चुअल में extend हुआ है, ये मद्रास हाई कोर्ट के डिसीजन के अकॉर्डिंग भी हुआ है। ये मैंने आपको पहले भी वीडियो बना के बताया था कि शेड्यूल में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, कोर्ट केस हुआ है, ये पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था, क्योंकि MCC का जो राउंड है वो जल्दी हो रहा है और कुछ स्टेट्स के राउंड अभी हुए नहीं है। जैसे जे एंड के का अभी first round का result डिक्लेयर नहीं हुआ है, पौंडीचेरी का first round का नहीं हुआ है, अभी आंध्रा और तेलंगाना का मैनेजमेंट का first round का result पब्लिश नहीं हुआ है। तो इसी कारण से ये MCC की फिर से डेट बढ़ाई गई है। तो ये result 14 को आएगा। जो स्टूडेंट अभी result का वेट कर रहे थे उनके लिए ये मैंने आ, सोचा है कि ये वीडियो बना के उनको बता दिया जाए ताकि वेट ना करें। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।